नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। रुख करते हैं Jharkhand की तरफ। Jharkhand से निकली है ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से भर्ती और ये वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी और तकनीकी सहायक के लिए। तकनीकी सहायक वही बन सकेंगे अर्थात जो कनीय अभियंता कहलाते हैं। लेकिन एक यहाँ पे क्राइटेरिया है, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि जो तकनीकी सहायक के आवेदन करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ gadhwa jila jharkhand से बिलोंग करना चाहिए, यानी कि वो वहाँ के निवासी होने चाहिए। ये सिर्फ उसी जिला के छात्रों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसकी क्या-क्या qualification है मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, लेकिन जो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी का जो पोस्ट है ये किसी भी राज्य का छात्र और कोई भी जिले का छात्र उस राज्य का हो वो भर सकता है, चाहे आप Jharkhand से हो या बिहार से हो, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से ये पोस्ट हैं जिसके बारे में ऑफिशियल अपडेट दिया गया है, जिसके बारे में एलिजिबिलिटी क्या है और सैलरी क्या होगी, ये जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। पोस्ट बहुत अच्छा है लेकिन इसके लिए क्राइटेरिया थोड़ा सा कठिन है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट हर क्षेत्र के लिए, चाहे Jharkhand हो, बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो या बंगाल हो, हर क्षेत्र के लिए जो वैकेंसी आती है मैं आप तक शेयर करता हूं। तो इस वीडियो को देखिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। जो छात्र आपके, जो फ्रेंड आपके, अ, दोस्तों जुड़े हुए हैं Jharkhand से, उनको ये वीडियो आप शेयर कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का आइकन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों कल शाम में मैंने एक वीडियो दिया था जो कि आप तक नोटिफिकेशन नहीं गया था। बिहार एस टी ई टी के एग्ज़ाम को लेकर एक अपडेट आया है जो कि इसका एग्ज़ाम अब ऑनलाइन होगा। ये एक अच्छी खबर तो है। और इसके साथ साथ आपको एक और चीज़ बता दूं कि इसके रिगार्डिंग जो भी अपडेट आता रहेगा मैं अपने चैनल पे देता रहूँगा। साथ ही साथ इसके रिगार्डिंग कंप्यूटर साइंस के जो टीचर हैं, हाँ कंप्यूटर साइंस के जो स्टूडेंट हैं, जो टीचर बनना चाहते हैं यहाँ पे, वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस चैनल पे और उनको इसके रिगार्डिंग जो सिलेबस के रिगार्डिंग आपका, अ, जो क्वेश्चनर होगा वो आपको दिया जाएगा। तो सिलेबस आ जाने दीजिए फाइनली, उसके बाद हम सारा डिटेल आपको शुरू कर देंगे इसके पढ़ाई को लेकर भी। चलिए लेकर चलते हैं अब आपको इस नोटिफिकेशन पे जो कि Jharkhand से निकाला गया है। ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं जिला गढ़वा से, तो आप भी जाके डाउनलोड कर सकते हैं इसके official website gadhwa जिला का। ठीक है, यहाँ पे बताया जा रहा है ग्रामीण विकास विभाग Jharkhand की तरफ से ये विज्ञापन जारी किया गया है। और दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। जी हाँ, आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन आप इस पोर्टल पे जाके, ठीक है। और ये पोर्टल का लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। सत्रह जून से लेकर सत्ताईस जून तक आप इसके लिए आवे-, आवेदन कर सकते हैं, जो कि विभागीय वेब पोर्टल है ये, उसके माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
दोस्तों, कुछ जानकारियाँ इसके बारे में आपको दे देना चाहता हूँ कि जो वैकेंसी निकाली गई है वो करीब प्रखंड पदाधिकारियों के लिए तेरह पोस्ट हैं और तकनीकी सहायक के लिए दस पोस्ट हैं, यानी कि कुल मिला के यहाँ पे तेईस पोस्ट हैं। लेकिन जो अनारक्षित सीटें हैं यहाँ पे आठ सीटों के लिए ही अदर स्टूडेंट जो अदर स्टेट के हैं वो इस पर फाइट कर सकेंगे। लेकिन जो छात्र Jharkhand से हैं उनके लिए ये नियमावली बनी है नियमित और बैकलॉग और नियमित और बैकलॉग के, तो ये दोनों ही पोस्ट में अलग-अलग पोस्ट के वैकेंसीज हैं जो कि आपको कैटेगरी वाइज देखने को यहाँ पे मिल जाएंगी। कुल पद यहाँ पे दोस्तों तेईस है जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं और ये रिक्तियाँ जो है घटाई बढ़ाई जा सकती हैं। अगर जैसा कि नोटिफिकेशन के जरिए यहाँ पे अगर मान लीजिए बहुत सारे छात्र Jharkhand के अगर वीडियो देख रहे हैं तो वो जाके अप्लाई करेंगे, किसी भी जिला से हैं, लेकिन जो तकनीकी सहायक का पोस्ट है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ गढ़वा जिला के छात्र ही आवेदन कर सकेंगे। दोस्तों शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो ये थोड़ा सा कठिन है, यहाँ पे देखिएगा अनिवार्यता जो है आपका मांगा गया प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए, वो आप देख सकते हैं। सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास स्नातक की डिग्री होनी चाहिए जो कि कम से कम पचपन प्रतिशत होना चाहिए। सामान्य स्नातक जैसे स्नातक प्रतिशत उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो हैं यहाँ पे पचपन प्रतिशत लाएंगे और लेकिन जो अन्य जो कैटेगरी में स्टूडेंट हैं जैसे कि एस सी एस टी वाले हैं उनको यहाँ पे छूट जरूर मिलेगी, परंतु स्नातकोत्तर उत्तीर्ण हो तो वो भी आवेदन आप समर्पित कर सकेंगे। यानी कि अगर आपने मास्टर्स किया है तो भी आप यहाँ पे बता सकते हैं। यहाँ पे आपको उसके लिए दस यहाँ पे सामान्य स्नातक और स्नातक प्रतिष्ठक और समतुल्य स्थापित करके सामान्य स्नातक प्राप्तांक जो है प्रतिशत दस घटा दिया जाएगा। अगर आपने घटा दिया जाएगा तथा ऐसे घटे हुए प्राप्तांक प्रतिशत के स्नातक प्रतिशत कोटि पे अंकित किए जाएंगे। तो अगर आप स्नातकोत्तर हैं तो आपको दस अंक मिल सकते हैं, है ना। आपको इसके जब मेरिट लिस्ट बनेगी तो उसमें जोड़ के बनाया जाएगा आपका मेरिट लिस्ट, लेकिन बताना होगा आपको कि हमने मास्टर्स किया है। इसके अलावा जो आपका डिग्री होना चाहिए दोस्तों कौन-कौन से सेक्शन में होना चाहिए, आपने एमबीए कर रखा है, पीजी कर रखा है, या डीबीएससी कर रखा है, या पीजीडीबीए कर रखा है, या फिर पीजीडीआर कर रखा है, या फिर बीसीए कर रखा है, या आपने बीएससी कर रखा है कंप्यूटर में, या फिर आपने बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स में कर रखा है, या फिर आपने एमसीए कर रखा है, या फिर आपने एमएससी कर रखा है कंप्यूटर साइंस में, या फिर आपके जो योग्यताएं हैं या फिर मानी जाएंगी। तो इन सभी सेक्शन में आपने अगर डिग्री की है तो ही आप प्रखंड पदाधिकारी के लिए आवेदन कर सकते हैं। एमबीए और पीजीडीबीए, पीजीडीबीएम, पीजीडीआरडी और समतुल्य लाने वाले जो छात्र होंगे पीजीडीबीए, पीजीडीबीएम, पीजीडीआरडी, ये प्राप्तांक अंक इसके लिए उनको पाँच घटा के एम एमबीए जो किए हैं कोटिवार प्रतिशत अंक जोड़ा जाएगा। बीसीए सामान्यता और बी बीएससी कंप्यूटर वालों को भी यहाँ पे यहाँ पे आ, और कॉमर्स वालों को या ऑनर्स वालों को, ठीक है, बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर में है जिनका, ठीक है, उनको भी पाँच जो है प्रतिशत जो अंक है वो क्रम से घटा दिए जाएंगे तथा बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स की कोटि को तदनुसार प्राप्तांक प्रतिशत जोड़ा जाएगा। तो ये घटा के फिर जोड़ा जाएगा, यानी कि प्रतिशत घटाया जाएगा उतना, और उस अंक को जो भी मिलेगा उसको जोड़ दिया जाएगा आपके मेन टोटल अंक में। तो आपको इससे फ़ायदा हो सकता है अगर आपने इस सभी चीज़ों में अपना ग्रेजुएशन या एमबीए या मास्टर डिग्री किया है तो। ठीक है, जो छात्र मास्टर्स किए हैं उनको 10 प्रतिशत घटाकर यहाँ पे फिर उसी का अंक में पूरा टोटल अंक में उसको जोड़ दिया जाएगा। तकनीकी सहायक के लिए देखिए यहाँ पे अनिवार्यता क्या है ये जान लीजिए, थोड़ा सा यहाँ पे इसको जम समझना होगा। सरकारी जो मान्यता प्राप्त संस्थान से सिविल संकाय डिप्लोमा अनिवार्य होगा इसके लिए, क्योंकि ये कनीय अभियंता के समक्ष पद हैं तो इसके लिए आपको डिप्लोमा मांगा गया है। सरकारी मान्यता संस्थान BTech, B, BSc, BCA, BSc computer science या बीसीसी या फिर कंप्यूटर ऑनर्स या फिर एमसीए या फिर पीजीडीआई या फिर एमसीए कंप्यूटर साइंस में अगर आपने योग्यता की है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा BCA, BCA computer, BSc computer, BEd computer honours में या फिर इसमें अगर आपने अपनी डिग्रीज की है तो आपका पाँच प्रतिशत अंक घटा के फिर उसको आपको मेन अंक में जोड़ा जाएगा। दोस्तों एमएससी या किया है, एमसीए किया है कंप्यूटर साइंस में तो आपको भी यहाँ पे दस प्रतिशत अंक जो है वो मिलेंगे, और पीजीडीबीए किया है या एमसीए किया है तो इसके पाँच प्रतिशत अंक को ही घटाया जाएगा और उसको जोड़ा जाएगा। उपयुक्त सभी शैक्षणिक योग्यताओं में सभी जिसकी सरकारी मान्यता प्राप्त हो वही मान्य होंगे, यानी कि सरकारी संस्थान से ही आपके डिग्रीज होनी चाहिए, ये भी एक क्राइटेरिया है। आयु सीमा जो है दोस्तों यहाँ पे बता देना चाहते हैं कि 18 वर्ष बोली गई है न्यूनतम, कम से कम जो 18 साल का होना चाहिए छात्र, और इसके लिए जो कि मैक्सिमम एज है वो आपका यहाँ पे निर्धारित नहीं किया गया है। ठीक है, ये एक बात है। यहाँ पे एक एक दो हज़ार बीस को आधार मान के आपका एज काउंट किया जाएगा। और राष्ट्रीयता यहाँ पे भारतीय होना चाहिए आपको, पहला चीज़। आरक्षण जो है यहाँ पे अनुसूचित जाति, जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़े वर्गों और दिव्यांग कोटि के छात्रों को यहाँ पे रोस्टर गढ़वा जिला के तत्सम में प्रवृत्त आदेशों के अनुसार ही निर्धारित किया जाएगा। तो जो गढ़वा जिले से हैं उनको ही आरक्षण का यहाँ पे फ़ायदा भी हो, हो पाएगा, ये भी कहा गया है यहाँ पे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग के छात्रों को और दिव्यांग कोटि के छात्रों को। ठीक है, स्थानीयता नीति में देख लीजिएगा, यहाँ पे साफ साफ कहा गया है इस पोस्ट के लिए तो आप किसी भी जिले से हैं आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन तकनीकी सहायक के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको गढ़वा जिला का स्थानीय निवासी पर पात्र माना जाएगा। ठीक है, जिसमें कि मात्र गढ़वा जिला का ही जो छात्र होगा वो आवेदन करेगा स्थानीयता में। ठीक है, तो ये एक अपडेट था यहाँ से, तो इसलिए इस वीडियो को, इस फॉर्म को वही लोग भरेंगे जो गढ़वा जिला से आते हैं। चलिए, ये सारे अपडेट थे जो कि मैंने आपको यहाँ पे दे दिए दोस्तों, इसमें और कुछ खास है नहीं।
सीट या और एज को लेकर यहाँ पे बोला गया है कि 50 वर्ष तक के छात्र भी आवेदन कर सकते हैं, 40 वर्ष तक, जो कि अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और महिला वाले छात्र जो हैं वो आवेदन कर सकते हैं। तो पोस्ट तो बहुत अच्छा है, है ना, और इसके लिए जो आवेदन करेंगे उनकी सैलरी भी अच्छी खासी मिलेगी। क्योंकि मैंने आपको यहाँ पे सैलरी के बारे में भी नहीं बताया है, तो आप एक नोट नोट कर लीजिए। यहाँ पे एक तो आपको आवेदन करना होगा 17 से लेकर 27 जून के बीच में इस पोर्टल पे जाके, ठीक है। और documents आपको क्या-क्या देने होंगे, तो सभी प्रकार के शैक्षणिक पत्र, अंक पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जन्म तिथि हेतु मैट्रिक अंक प्रमाण पत्र और शपथ प्रमाण पत्र, जो कि प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के पद हेतु होना चाहिए, और अन्य प्रमाण पत्र, ठीक है, जो कि आपको डाउनलोड करना होगा, जो कि आपके एजुकेशन qualification से होगा। तो ये सारे अपडेट थे यहाँ से दोस्तों, जो कि मैंने आपको शेयर तो कर दिए हैं। और रही बात सैलरी की, तो सैलरी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट तथ्य यहाँ पे दिया गया है, जो कि आपका परिलब्ध है। पारा नंबर 8 में देखिएगा, प्रखंड पदाधिकारी को बीस हज़ार और तकनीकी सहायक को अठारह हज़ार दो बीस रुपये का प्रति महीने का आपको ये सैलरी मिलेगा। अब मैं आपको बता दूं कि ये संविदा के आधारित जॉब है, ठीक है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, जो कि यहाँ पे ये जॉब निकाली गई है। तो अब यहाँ पे सारा डिटेल मैंने आपको क्लियर कर दिया है। और इस वैकेंसी को अगर आप आवेदन करना चाहते हैं, भर्ती को आवेदन करना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप जाके वहाँ से क्लिक करके ऑफिशियली इसका अपडेट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद।